पवित्रा अपनी बड़ी बहु दीव्या और छोटी बहु मनिशा के साथ रहती थी क्योंकि पवित्रा नहीं चाहती थी कि उसके जीते जी उसके घर का बटवारा हो इसलिए दोनों बहुएं लड़ती जगड़ती पर रहती एक साथ माजी आज मेरा ना खीर खाने का दिल कर रहा है अब जल्दी से किसी से दूद मंगबा लीजी और कुछ काज बडाम भी आज खीर मैं अपने हाथों से बनाऊंगी हाँ हरे मनिशा बहु तेरा हमेशा कुछ ना कुछ खाने का दिल करता रहता है अब जल्दी से पैसे दे, अगर कोई बच्चा गली में दिखा तो मैं उसे से ये सारा सामान मंगवा आलूँगी मना मुझे ही जाना पड़ेगा एक दिन पहले बोल देती, तो मैं तुम दोनों के पतियों से ही बोल देती, वो ले आते अच्छा हुआ माजी जो इस दे एक दिन पहले नहीं का, मेरे पति के पास इतने पैसे नहीं, कि वो खीर में काजू बादाम डालने के लिए ला सके काजू बादाम के रेट आसमान चूर हैं, और हमें कोई शौक नहीं है काजू बादाम खाने का अरे दीदी, आप हर समय हर चीज के लिए मूग क्यों बना लेती हैं, मैंने आपसे पैसे थोड़ी न मांगे हैं, मेरे पास पैसे रखें, मैं अपने पैसे दे रही हूँ हाँ, तो तुम ही दो अपने पैसे, मैंने कुछ नहीं का, तुम्हारे पैसो को लेकर मेरे सामने ज्यादा पैसे, पैसे मत किया करो, अगर माजी और बाबुजी ने मेरे पती पर भी थोड़े पैसे खर्च किये होते, तो आज मेरे भी पती की सरकारी नौकरी होती, और वो जिठानी को ऐसे गुस्से में जाता देख मनिशा अपनी सास से कहती है माजी, आपने अपनी आखों से देखा न मैंने तो कुछ भी नहीं कहा मैंने तो दीदी से पैसे भी नहीं मांगी पर पता नहीं क्यों पैसे के नाम पर वो इस तरह से मूटेडा करके चली गई अरे बहु छोड़ ना उसे, उसकी तो आदती है चल, मुझे पैसे दे दे तेरा आज खीर खाने का दिल कर रहा है न छोड़िये न माजी मेरा तो दीदी की बात उसे पेट भर गया अगर आपको कुछ खाना है तो पैसे दे सकती हूँ मैं इतना बोलकर मनिशा कुछ पैसे अपनी सास के हाथ में दे कर चली जाती है अब इसी तरह से कुछ दिन बीच जाते है और पवित्रा जब चाय पीने बैठती है तो वो अपनी बहु से कहती है देविया बहु घर में नम केन बिस्कुट विस रखा है तो देदे ऐसे सूखी चाय पीने का दिल नहीं कर रहा माजी घर में तो सब कुछ खतम है अगर होता तो मैं आपके मांगने से पहली दे देती लगता है आज भी ऐसी ही सूखी चाय पीनी पड़ेगी चल कोई न आप तो जब घर में राशन आएगा तभी नम केन बिस्कुट भी आएंगे माजी अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपके हाथ में पैसे दिये थे न आप उन पैसो को कब खर्च करोगी मैंने आपको कितनी बार बोला है अपका जो दिल करे वो खाओ पीओ पैसे की कमी है क्या हमारे पास अगर खतम हो गए तो मुझसे बोल दीजी मैं अभी आपको और पैसे देती हूँ पर आप ऐसे सूखी चाय बिलकुल नहीं पीएंगी हाँ इतना बोलकर मनिशा पांच मिनिट के अंदर अपनी सास को पर्स में से पैसे निकाल कर दे देती है और एक बार फिर पैसो के लिए अपनी जिठानी को अपने सामने नीचा दिखाने की कोशिश करती है दिव्या को अपनी देवरानी की इन हरकतों पर बहुत गुस्सा आता है क्योंकि घर में जो भी सामाना था उसमें दोनों ही बराबर के पैसे देते पर फिर भी हर बार मनिशा ऐसा दिखाती मानो उसी के पास पैसे हो और उसी ने इस घर को समाल रखा हो मनिशा, 10 रुपे के बिस्कुट के लिए 500 का नोट देना जरूरी नहीं है माजी, मेरे पास आपके लिए पैसे हैं आप यहीं रुगे, मैं अभी पैसे लेकर आती हूँ अब आपको क्या हुआ दिदी? मेरे पास खुल दे नहीं थी, इसलिए मैंने 500 का नोट दिया माजी को और वैसे अगर मैंने माजी को पैसे दे भी दिये, तो क्या हुआ? माजी हमारी सास है मैंने तुम्हे कम मना किया माजी के लिए कुछ भी करने से मैं तो बस ये बोल रही हूँ कि मेरे पास चेंज है क्यों छोटी सी दुकान पर 500 रुपे लेकर जाना? अब दिविया अपने पर्स से 10 रुपे ला कर अपनी सास को दे देती है ताकि वो चाय के साथ बिसकुट या नमकीन कुछ खा सके इसी तरह से कुछ दिन बीच जाते हैं और एक दिन मनिश अपनी सास और जिठानी से कहती है मा जी घर की दिवारी कितनी ही खराब हो गई है क्यों दिदी सही काना मैंने? अब तो पेंट पी उखड़ने लगे है वो खड़ तो रहा हैं और उखड़े भी क्यों न? सब कुछ इस सीलन की वज़े से हो रहा है अभी दो साल पहले ही तो पेंट करवा था घर में दिवर जी की शादी पर देखो कितनी जल्दी दिवार खराब हो गई सिच में दो साल इस घर में दो साल से पेंट नहीं हुआ तब ही तो घर की सारी पेंट निकल रही है माजी क्या हम इतने गरीब है कि अपने घर की दिवार भी नहीं रंगवा सकते अरे बहु ज़रूरी तो नहीं ना कि जिसके घर में सफिदी ना हो वो घर गरीब होता है मैं अभी दिवाली को बहुत समय है दिवयाब हो और मैं अभी कुछ दिन पहले ही घर की दिवारों की ही बात कर रहे थे मा जी बिलकुल सही कह रहे है मनिशा कुछ दिन की बात है रुक जाओ दिवाली पर दिवार की मरमत करवा लेंगे और अच्छे से सफेदी भी इसका मतलब जब तक दीवाली नहीं आती हम ऐसे ही कबार खाने में रहेंगे अरे घर के हालत तो देखो कितनी खराब हो गई है मेरे कमरे की दीवार तो हच्छे ज्यादा खराब हो गई है जाडू लगाती हूँ तो दीवार छड़कर गिर जाती है मेरे बसकी नहीं है ऐसे घर में रहने की तो तुम चाहती क्या हो कि तुम दीवाली तक नहीं रुक सकती बिलकुल नहीं दीदी आपका कमरा चीक है इसलिए आप ऐसा बोल रही है एक बार मेरे कमरे के हालत जाकर देखो मैं तो सोच रही हूँ कि इसी हफ़ते के अंदर घर की दिवारों के मरमत करवालू और हाथ के हाथ सफे दिवी वो भी अच्छी वाली मानिशा बहु कुछ दिन रुक जाना बिटा कुछ दिन की बात है और वैसे भी अभी दिविया बहु के हाथ में पैसे नहीं है और ये महिने का अंड चल रहा है माजी दीदी के पास पैसे होती ही कब है उनसे तो एक काजु भी मंगवाने को कहो तो कहती है चीप में पैसे नहीं अगर दीदी के बरों से रहना तो सारी जिंदगी इस कबार घर में ही गुजानी पड़ जाएगी मनीशा की ये बात सुनते ही दिविया को बहुत गुसा आता है क्योंकि दिविया हर चीज में बराबर का हिस्सा दिया करती थी पर उसकी बावजुद मनीशा इस तरह की बात है कह जाती है जो दिव्या से बरदाश नहीं होती और आखिरकार दिव्या भी बोल परती है बहुत हो गया मनेशा तुम्हारा तुम हमेशा पैसो के दम पर उचलती रहती हो और सामने वालों को छोटा दिखाती रहती हो भूलो मत, मैं तुम से रिष्टे में बड़ी हूं मेरी थोड़ी रिस्पेक्ट कर लो दीदी, आज के जमाने में वही बड़ा है जिसके हाथ में पैसा है और मैंने गलत ही क्या का जो आप इतना मुझे सुना रही है माजी आप भी बताईए क्या मैंने कुछ गलत का बहु तुने कुछ गलत नहीं कहा पर ऐसा भी तो नहीं है न कि दिव्या बहु कुछ नहीं करती उससे जितना बन पड़ता है वो करती तो है अगर करती है तो इतना डर क्यों रही है क्यों पैसे नहीं लगाना चाहती वैसे भी कौन सा सारे पैसे इनी कुदेने इन्हें तो सिर्फ 50% हिस्सा देना है बाकी के 50% तो मैं ही खर्च कर रही हूँ अगर हम दोनों बहु मिलबाट कर घर की दिवारों की मरमत करवा लेंगी तिस बेगलती क्या है मुझे घर की दिवारों की मरमत करवाने से कोई दिकत नहीं है दिक्कत तुम्हारी बातों से हो रही है और हमेशा ना इनसान को उचलना नहीं चाहिए क्योंकि सब के दिन एक जैसे नहीं होते और मनीशा मेरी भी थोड़ी सिच्वेशन समझा करो अरे कुछ दिन रुकने के लिए कह रही हूँ न दो साल से रुकी तो हूँ अब और नहीं रुक सकती और नहीं आप मुझे जेठानी होने का रोब दिखा सकती है घर की मरमत तो इसी हफ्ती होगी और इस पे जो भी खर्च आएगा आपको उसका अधा हिस्सा दे नहीं होगा जल्दी तुमें है तो तुम करवाँ मैं एक रुप्या नहीं देने वाली रुक सकती हो तो रुक जाओ घर की दिवार को लेकर दोनों बहूं के बीच में बड़ी लड़ाए हो जाती है और वो दोनों अपने अपने कमरे में चली जाती है पूरा देन इसी तरह से बीच जाता है पर ना मनिशा दिव्या से बात करती है और ना ही दिव्या मनिशा से अपने घर की अशान्ती देखकर पवित्रा भी परिशान हो जाती है और रात को जब उसके बेटे वीर और सुधिर घर आती है तो पवित्रा सारी बात अपने बेटों को बताती है बेटा, मुझे अपने घर में शान्ती चाहिए, आज पहली बार दोनों बहूं के बीज मैंने दिवार को लेकर इतनी बड़ी लड़ाई होते देखी है, मेरा तो बस एक ही सपना है, कि जब तक मैं जिन्दा हूँ, मेरा घर परिवार एक ही रहे, पर अगर इसी तरह से ये हालत बहुत खराब हो गई है, हमें इसी हफते के अंदर घर में काम शुरू कर देना चाहिए, वैसे भी मेरी तीन-चार दिन की छुटियां है, मैं अपने सामने ही घर की कामों को करवा दूँगा, सुदेर तेरा और तेरे बीवी का कहना बिलकुल जायस है, पर भाई अपन मैं मनीशा को समझाने की कोशिश करता हूँ, कि वो दस दिन और रुख जाए, अब सुदीर और विर दोनों ही अपनी बीवियों से इस बारे में बात करते हैं, और उन्हें अपने बीच के लड़ाई खत्म करने को कहते हैं, दिव्या, गुसा ठोग दो, मैंने बात कर लिया मान ने मुझे सब कुछ बता दिया, कि तुम्हारी मनीशा से किस बात पर कहां सुनी हुई, देखो मैंने ना सुदिर से भी बात कर ली है, उसने कहा है कि वो कुछ दिन और रुख जाएगा, देवर जी तो हमेशा आपकी बात मान लेते हैं, पर कहानी में ट्विस्ट तो त वेर दिव्या को समझाने की कोशिश करता है, पर अब भी दिव्या का मुझ बना हुआ था, जहां वेर दिव्या को समझाने की कोशिश करता है, वही सुदिर भी मनीशा को समझाने की कोशिश करता है, मनीशा अगर भावी ने कहा तक कुछ दिन रुख जाने के लिए तो पड़ी गई आखिर हमने गलाती क्या बोला है पस भया थोड़ा टाइम मांग रहे हैं कुछ दिन रुक जाते हैं दस दिन की तो बात है अगर ऐसी बात है तो पर ठीक है मैं सिर्फ दस दिन और रुकूंगी हाँ लेकिन अगर दस दिन से स्यादा होए ना तब वही होगा इस दुसरे से बात नहीं करती अगर मनिशा आती तो दिव्या वहां से उठकर चली जाती और अगर दिव्या आती तो मनिशा उठकर चली जाती ये देखकर पवित्रा को बहुत दुख होता है और वो अपनी दोनों बहुओं को समझाने की कोशिश करती है देव्या बहु तु बड़ी है, इस घर का भला बुरा जानती है, और तु जानती है ना छोटी बहु कैसी है, फिर क्यों तो उसकी बातों को दिल से लगाती है, छोड़ दे गुस्सा बिटा, माजी मैं इस घर का भला बुरा जानती हूं, इसलिए चुप रहती हूं, वन्ना मुझे मनिशा जैसे इंसानों को जवाब देना अच्छी तरह से आता है। इतना बोलकर दिव्या वहाँ से चली जाती है। जिसकी बाद पवीतर अपनी छोटी बहु के पास जाती है, जहां मनिशा आराम से जीवी देख रही थी। चोटी बहु तु छोटी है, और दिव्या बहु तेरी जिठानी है। हमेशा इस तरह से गुसा दिखाना सही नहीं है बेटा। तु जाकराकर से बात कर ले, दिव्या बहु का दिल बहुत साफ है, वो सब बुल जाएगी। मैं जी मैं किसी से नाराज नहीं हूँ, मुझे तो बस दस दिन इंतिजार करना है, आखिर मैं भी तो देखू, इस दस दिन के अंदर जिठानी जी कौन सा तीर मानने बाली है, मैंने तो सोच लिया है, घर की दिवारों की मरमत तो इसी महीने होगी, और इस बार देखती हू पर इन दस दिनों में भी वीर पैसों का इंतिजाम नहीं कर पाता, और वो एक बार फिर अपने छोटे भाई से कुछ दिनों का समय मांगता है, मैं क्या सूच रहा था कि अगले महीने करवाते हैं ना दिवारों की मरमत, अरे दिवारों की मरमत करवानी तो है, फिर आज हो आकल और इन सब के लिए ना पैसे चाहिए होते हैं, जब तक हाथ में पैसे ना हो तब तक कोई काम करना अच्छा नहीं होता, इसलिए हम ना अगले महीने दिवारों का काम शुरू करेंगे, भई आप बुरा मत मानना, पर आपके हाथों में कभी पैसे नहीं होते, अगर हम आपके भरों से बैठे रहे, तो हमारा तो बेडा पार हो जाएगा, आप एक काम कर लिजे, आप किसी से उधार ले लिजे, बाद में पैसे चुकाते रहना, हम कोई करसा नहीं लेने वाले, हम तभी इस घर की दिवारों को हाथ लगाएंगे, जब हमारे हाथों में पैसा हो अगर तुम्हें इसी महीने करवाना है, तो तुम अपने हिस्से में करवा लो, दीदी, अभी घर का बटवारा नहीं हुआ है, जो आप तेरा मेरा हिस्सा करी है, ये पूरा एक घर है, और इस घर की हर एक दिवार की एक साथ मरमत होगी, और मेरे पती ने कुछ गलत नहीं क अगले महीने भी तो आप पैसा दोगे ही न, वो पैसे हमें ना दे कर कर्स चुका ले न, अभी कहीं से पैसे लेकर घर की मरमत के लिए लगा दो, हम बहुत गरीब हैं, किसी को हम पर भरोसा नहीं कि हम उनका कर्स चुका पाएंगे, एक काम करो, इस साल तुम पैसे लगा ल मा जी, कह दीजे दीदी से, वो अभी के अभी समान के पैसे दीदे, हमने पैंटेर और मिस्तरी से बात कर ली है, कल से ही घर में काम शिरू हो जाएगा, किस से पूछ कर तुमने मिस्तरी और पैंटर से बात कर ली, तुम इस घर की बढ़ी नहीं, सबसे छोटी बहू हो समझ जी, इसलिए छोटी हो तो छोटी बन कर रहा हूँ, तो आपका मतलब है कि मैं अगर छोटी हूँ तो आपके गुलाम बन कर रहा हूँ, क्यों? पवित्रा की दोनों बहूं के बीच की लड़ाई धीरे धीरे बढ़ने लगती है, उन दोनों की बढ़ती बहस को देखकर अब पवित्रा चुप नहीं रहती है और गुस्से में दोनों से कहती है, बहस करो तुम दोनों, मैंने तुम से पहले ही कहा था कि ये घर मेरा है, इस इसके लिए मुझे अपने जेवर बेचने पड़े या तुम्हारे ससुर की पेंशन खर्च कानी पड़े। पवित्रा की ये बात सुनकर दोनों बहूं का मुप बंद हो जाता है, पर वीर और सुधिर को अच्छा नहीं लगता, और वो अपनी मा से कहते हैं, माही अब क्या तुम दोनों भाई एक साथ इस घर में हो, वनना तुम दोनों भाई इस घर के साथ मेरा भी मटवारा कर देते हैं, इसलिए जब तक मैं जिन्दा हूँ, तब तक इस घर की जिम्मदारी मैं उठाऊंगी, तुम दोनों को कुछ करने की जरुवत नहीं है, सारी गलती मेरी है जो मैंने घर की जिम्मदारी अपने बेटो के हाथ में देती, मा जी, हमारा इरदा आपकी दिल को ठेस पहुच जाना नहीं था, पर आप ही बताइए मैंने कुछ गलत तो नहीं का, एक बर घर की आलत तो दीखो, घर की दीवार ही तो घर की रान अग होती है, बास छोटी, बहुत हो गया, तेरी सारी चलाकियों को अच्छ से जानती हूँ, तेरे पास पैसे है, इसलिए इतना उचलती है ना, तू अपने सामने किसी की मजबूरी नहीं देखती, और बड़ी बहुत हूँ, तेरा तो हमें शाका एक ही रोना, क्यो, क्या तेरे पती ने इतने सालों म खड़े हो जाते हैं, पवितर अपने घर के लड़ाए खत्म करने के लिए, दोनों बेटों में से किसी से एक रुपया नहीं लेती, और उससे जितना बन पाता है, वो दिवारों के मरमत करवा देती है, पर फिर भी, दोनों देवरानी जिठाने के बीच में मन मुटाओ, च और तर तर